किलो वज़न मैंने अपना बढ़ाया है और ये weight loss challenge जो है ना, मैंने आप सब के साथ आप लोगों के लिए शुरू किया है, तो मुझे चाहिए रिजल्ट्स। और जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि मुझे रिजल्ट्स मिलेंगे, डेफिनेटली मिलेंगे और इससे आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी। अस्सलाम दोस्तों and welcome to my YouTube channel. दोस्तों ये वीडियो शायद थोड़ी सी डिफरेंट होगी, बल्कि यही नहीं, अगले दो तीन चार हफ्ते तक मैं जो भी वीडियो शेयर करूँगा शायद थोड़ी डिफरेंट हो, you know normally इस तरह का लेआउट नहीं होता मेरा। तो एनीवेज, कहने का मतलब ये है कि weight loss challenge जो है वो आज से मैंने शुरू कर लिया है, ठीक है। मैंने आपसे कहा था आ, कि मैं पूरी डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा, ठीक है। और अभी बज रहे हैं दोपहर के तकरीबन पौने दो, ठीक है। सो सुबह से लेके नाश्ते तक का सफ़र, नाश्ते से लेके दोपहर के खाने तक का सफ़र जो है ना वो मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगा। दोपहर का खाना मैं आपको ये पहले बता दूं, देखें अभी पौने दो हो रहे हैं और मैंने अपने दोपहर का खाना खा लिया है, राइट। आज मैं घर पे था, लेकिन you know वो दोस्त जो नॉर्मली काम पे होते हैं, जब आप काम पे होंगे, जो कि मैं भी होता हूँ, ठीक है, तो ये हरगिज़ एक्सक्यूज़ जो है ना, ये एक्सक्यूज ये सिर्फ महज एक एक्सक्यूज़ है कि जी हम काम पे होते हैं तो काम पे हमें बाहर से मंगाना पड़ता है। मैं आपको बताता हूं कि आप क्या कर सकते हैं जो मैंने किया है और जो मैं कल भी करूंगा। कल अगर मैं घर से बाहर होऊंगा तो मैं क्या करूंगा, टाइम मेरा फिर भी यही होगा, मैं दो बजे तक अपने दोपहर का खाना खा, पानी में कुछ ना कुछ डाल के उसको इन्फ्यूज़ करता हूँ ओवरनाइट। मैंने वो मैं करना भूल गया टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। मैंने सुबह उठते ही जो है वो एक गिलास लिया, एक गिलास में आधा नींबू जो है वो उसको निचोड़ा और सबसे पहले मैंने वो पिया आराम आराम से, ये नहीं कि मैं पकड़ा और नहीं नहीं, आराम आराम से मैंने वो गिलास पिया। मैं निकल गया बाहर और मैंने तकरीबन 20 या 25 मिनट जो है ना वो वॉक की, रनिंग नहीं की। वजह उसकी कि आज यूके का जो मौसम था वो थोड़ा फ्रॉस्टी था, बाहर थोड़ी सी you know dangerous situation थी, इसलिए मैंने सिर्फ वॉक की 20 या 25 मिनट, ठीक है। उसके बाद मैं घर आया, घर आके मैंने तकरीबन 15-20 मिनट के बाद जो है थोड़े से नट्स लिए, कह लें कि दो चार उसमें कैशूज़ थे और दो तीन उसमें जो है वो बादाम थे और पाँच सात कह लें उसमें मूंगफली थी, ठीक है। ये थोड़े से मैंने ये लिए और थोड़ी देर के बाद फिर मैंने एक कप लिया ग्रीन टी का, ठीक है, ग्रीन टी का कप लिया।
उसके तकरीबन आधे पौने घंटे के बाद जो है मैंने नाश्ता किया। और नाश्ता मैं आपको बता दूँ, मैंने नाश्ता मैंने ये आठ बजे से पहले कर लिया हुआ था, ठीक है। तो नाश्ते में मैंने सिर्फ और सिर्फ जो है वो दो अंडे लिए, उनको मैंने बॉईल कर लिया, वेरी इजी। और उस पर मैंने और कुछ नहीं डाला, सिर्फ और सिर्फ मैंने उस पर चाट मसाला डाला और वो खा लिए, मेरा ब्रेकफास्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद तकरीबन ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे मैंने लिया एक कप माचा टी का। माचा टी आपको मालूम है कि माचा टी का मेरा ख्याल है मेरे से बड़ा जो है ना वो कोई कोई माचा लवर नहीं होगा, ठीक है। एक कप मैंने लिया माचा टी का। माचा टी को बनाने का तरीका, कैसे बनाना है, उसका सही तरीका क्या है, मैंने सारा कुछ जो है वो डिटेल वीडियोस में आपके साथ शेयर किया हुआ है। बल्कि माचा टी की डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जो है वो मैंने अपने इंटरव्यू में भी दी थी, जो मैंने खावर भाई को दिया था, you know lifestyle fitness पे। तो ठीक है, ये हो गया, माचा टी ली मैंने। और उसके बाद तकरीबन एक सवा एक बजे आ, मैंने लिया अपना लंच। अच्छा, अब लंच में मैंने क्या लिया? लंच में मैंने लिया एक सैलेड, चिक पीस सैलेड, ठीक है। आ, उसको मैंने कैसे बनाया वो मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगा। और आ, रात के टाइम भी एक्चुअली मैंने जो लेना है ना वो भी एक सैलेड ही है, लेकिन वो आ, बाकी इंग्रेडिएंट्स ठीक होंगे, वही होंगे, आई मीन जो ये दोपहर लंच में थे, लेकिन उसमें एक दो चीज़ें जो है वो एडिड होंगी और उसका जो उसकी जो ड्रेसिंग होगी ना वो डिफरेंट होगी। सो, कहने का मकसद ये है कि आज पहला दिन था, तो आज जो है ना मेरा लंच और डिनर दोनों जो है वो सैलड्स होंगे, ठीक है। अच्छा, अब बात मैं आपसे कर लूँ जो मैं पहले कह रहा था आपसे कि देखें, आज तो मैं घर पे था, लेकिन नॉर्मली मैं घर पे नहीं होता, मैं घर से बाहर होता हूँ। तो घर से अगर आप बाहर हो तो आप कैसे मैनेज कर सकते हैं कि आप जब सुबह उठें, अपना you know breakfast करें। ब्रेकफास्ट के बाद आपके पास अगर ब्रेकफास्ट से पहले अगर आपके पास टाइम है तो आप अपने दोपहर का और रात के खाने का बंदोबस्त जो है ना पहले ही कर लें। और खाना जो भी आपने खाना है दोपहर के टाइम पे काम पे, अगर आप लेट काम कर रहे हैं, रात के टाइम भी अगर आप you know सात आठ बजे तक भी अगर आप काम के होते हैं तो आप वो पहले से बना के रख लें और अपने साथ ले जाएं, बजाय इसके कि आप ये एक्सक्यूज़ यूज़ करें कि जी हम काम पे थे तो हमने काम पे जो है ना वो, आ, वो आ, मुझे अब नाम याद नहीं आ रहे, बट कढ़ाई मंगवा ली या हमने कोई फ़िश मंगवा ली जो दबा दब जो है वो तेल में बनी हुई होती है।
तो चीज़ें अपने साथ लें। मैंने यही किया, मैं सुबह जब उठा हूँ, उठते ही मैंने जो है सबसे पहले यही किया, क्योंकि मुझे मालूम था आज मैंने क्या करना है। मैंने आज लंच और डिनर में सैलेड तो लेना ही लेना है, सैलेड के साथ मैंने चीज़ें डिफरेंट ऐड करनी है, ठीक है। तो मैंने सुबह उठते ही जो है वो सैलेड बना लिया। मेन चीज़ जो है लेटस ले लिया मैंने, ठीक है, टमाटर ले लिए, खीरा ले लिया और मैंने थोड़े से ऑलिव्स ले लिए। अगर आपको ऑलिव्स पसंद नहीं है बेशक ऑलिव्स ना लें, ठीक है। मैंने ये काट के जो है ना वो दो टाइम का जो है ना वो काट के रख लिया। दोपहर के टाइम पे उसी सैलेड में मैंने क्या डाला, मैंने डाले चिक पीस, चनों को मैंने उबाल लिया और मैंने वो डाल लिया बीच में। अब शाम के टाइम जो है वो मैं चने नहीं डालूंगा, मैं कुछ और डालूंगा, शायद कोई सौ, जैसे मैंने आपसे कहा जो उसकी जो ड्रेस लंच था वो, वो, वो मैंने कैसे बनाया, उसके लिए क्या क्या चाहिए। जो सैलेड मैंने बनाया हुआ था you know टमाटर के साथ, खीरे के साथ, लेटस के साथ, इसमें अगर आप चाहें आप प्याज भी ऐड कर सकते हैं, कुछ भी और भी ऐड कर लें बेशक, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। उसको मैंने लेके उसमें मैंने जो चने उबा, उबाले हुए थे वो चने ऐड कर दिए, चनों को ऐड किया, उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा जो है वो कह लें तीन टेबल स्पून जो है वो मैंने डाल दिया योगर्ट, तीन टेबल स्पून मैंने उस पर योगर्ट डाल दिया और उसके ऊपर मैंने डाल दिया चाट मसाला। अच्छा, ये चीज़ एक का ख्याल रखिएगा कि अगर आपने चाट मसाला डालना है तो नमक, ब्लैक पेपर, इस तरह की चीज़ें मत डालें। क्यों कि चाट मसाला जो है वो एज it on जो है ना उसमें ये सारी चीज़ें मिली हुई होती हैं। अगर आप अलग से नमक डाल देंगे, ब्लैक पेपर डालेंगे और फिर चाट मसाला भी डाल देंगे तो वो जो है ना वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसकी ज़रूरत नहीं है। सो सैलेड जो कटा हुआ था उसके ऊपर मैंने डाला योगर्ट, मिक्स किया और उसके ऊपर डाल लिया चाट मसाला। बेहतरीन पोर्शन जो है, मैंने आपको ऑनेस्टली बताऊं, मैंने बिल्कुल वेट नहीं किया। नॉर्मली मैं वेट करता नहीं होता हूं, लेकिन कुछ वीडियोस के लिए मैं वेट करता हूं ताकि आप लोगों को पता चले। मैंने सिर्फ और सिर्फ जो है ना एक कह लें कि एक प्लेट जो है ना वो सैलेड लिया था। तो ये थी, ये था मेरा दोपहर तक का सफ़र, ठीक है। अब इसके बाद मैं रात को जो खाऊंगा उसकी डिटेल जब मैं कल दोबारा वीडियो नई you know upload करूंगा प्रॉब्ली दोपहर के खाने तक, तो वो मैं आपके साथ दोबारा से फिर शेयर करूंगा। तो ये जो रूटीन मेरी सोफार है, इसको जो है ना अगर आप फॉलो कर रहे हैं, अगर आप वेट लॉस करना चाह रहे हैं, देखें वेट लॉस करना जो है ना कोई साइंस नहीं है, लेकिन बात सिर्फ अवेयरनेस की है। और अगर तो you know आप इतने इतने पैसे नहीं दे सकते you know nutritionist को, डॉक्टर्स को, डाइट प्लान्स के लिए। तो ये बड़ा अच्छा मौका है आपके साथ। मैं आपके साथ पूरी डिटेल जो है ना वो पूरी डॉक्यूमेंटेशन कर रहा हूँ कि मैं क्या खा रहा हूँ, कितने बजे खा रहा हूँ। तो आप बहुत आसानी से जो है ये फॉलो करके you know मेरे साथ, शायद आप मेरे से ज़्यादा वेट लॉस कर लें। हो सकता है मैं आठ नौ के के जी करूँ, आप शायद मेरे से ज़्यादा कर लें। तो ज्वाइन मी, अगर आपने वज़न कम करना है तो प्लीज़ प्लीज़ ये मेरी जो रूटीन है इसको फॉलो करें और इंशाल्लाह आपको रिजल्ट्स भी मिलेंगे और आपको मज़ा भी आएगा। तो इंशाल्लाह कल दोपहर के टाइम में इंशाल्लाह फिर से मैं अपनी नेक्स्ट रूटीन के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा कि ये जो मैंने बेड़ा उठा लिया है, you know जो चैलेंज किया है वेट लॉस का, इसमें मैं एटलीस्ट एटलीस्ट इतना वेट लॉस करूं कि मैं आपको मोटिवेट कर सकूं। अगर आपके पास कोई सजेशंस हों प्लीज़ कि उस्मान भाई इस तरह कर लें, प्लीज़ ये बना के भी दिखा दें या कुछ ऐसा कुछ कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।